पर एक पढ़ रहे हैं जान सुनिये 17.7 पीको कुलाब आवेस 10 सेंटिमीटर भुजा वाले घं के केंद्र पर रखा है तो घं की प्रतेख सता से गुजरने वाला बैदुत फलक से बताओ घं घं जानते हो क्योग की फिगर होती है छे फलक होते हैं उसमें उपर निचे दो दा आए बाए चार आमने सामने जैसे कमरा है कमरा में भी तो छे फलक है उपर नीचे अचारों दीवाले ठीक है घं की आखुती आदेख्यों की जैसे चिनी का टुकडा है देखो बिकत्ति है यह लूडो की गोटी वह भी घं की अकत्ति है तो चे डिसे ऑनो कावेश रखा है 17.07 पीको कुलाम कावेश है देखो बिता है यह सवाल यह अंस्यार्टी की है ध्यान देजिए गया जरह उने सब कोशनमर एक आवेश क्यू बराबर 17.07 पीको कुलाम यहां पर एक टेकनिकल्टी है इसलिए इसको ध्यान से समझना है इसी एक सवाल में टेकनिकल्टी समझा रहा हूं यह अंस्यार्ट एक सवाल मतलब टेकनिकल्टी होगी पीको मतलब 10-12 होता है देखो बिता कुछ चीज़ो के मान आपको याद रहे मिली का मतलब 10-3 सेंटी का मतलब 10-2 माइकोल का मतलब 10-12 नैनो का मतलब 10-9 अपर इस्तिमाल होते हैं यूज होते हैं तो अब यहां पर देखो जरा जैसे कोई घं है काय फलक है उसने टेकनिकल्टी समझो जरा सुसमा क्या है सभी फलकों से गुजन बुजनने वाला बाइद दॉत फलक्स माने संपोल 30 सभी फलकों से बаздकना शर्त की बराबर आवेश डिया है कौन शूद लगे ज़ुह नुच्णलना नट के लिए लेकिंदि değild कि यह है उंकर ऋकलाक का मतलब फलक्स बताँ प्रस्ट की沒錯 से गंविव्ज electron非常 जाने बाइत तो यहां दिखो किसी सवाल में संपोर फलकों के लिए पुछेगा और किसी सवाल में एक फलक्का पुछेगा जब एक फुलक का पूछेगा घाना का राकृति राईगी तो कैसे भाग दोगे चे if और वर्गा का राखती रहे हैं इसलिए घन की सभी स्रीवान सुने बात धाने रखना काई फलक छे फलकों से होकर गुजरने वाला हुआ है दोग फलक फाई सफिक्स की बड़ाब क्या सुतर होता है अब कई फलक का पूछ रहां का राखत प्रतेक फलकों से माने एक फलक का इसलिए अब देखो किसी प्रतेक फलकों से गुजरने वाला सुवार नहीं समया है एसा बताथ है कि वाइक जो अच्छा फलक का उससे किसे वाद देखें कि रीश उडान वान अपान एक साइलन नाट इंटू क्यूँ अपान इशा आदर से सिंग एक कोई मान नहीं होता क्यों कमान सातरा दसमलो साथ जूरे दस की घाते माइने पार सो उसमें अपसाइलन जाए आज दसमलो आठ पांट दूरे दस किगा आज आप लोगों को बताएं कसम से जोन बहुत बिर्जती वाली बात है अगर यह दसमलो और यह दसमलो टेगा तो उपर एक जीगों बढ़ जाएगा पूछों कि नीचे एक अज़ती हैं नीचे दो पहाड़ा बहुत तेज हैं इसे पूछों आज़ पचासे इकमाट पचासे बोड़ी चातरा को बढ़ता है बहुत एक बाड़ा है रजगार मानेट बारा कट गया कितों आए दू एकम दू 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 एक एक बट्रा की क्या फलक्स का मातर बटाएं रहे हैं यह उटर नीटर इसका पशिकूला पहाड़ा देखो हमारा कितना देश्था दूसरा सवाल पढ़ रहे हैं ध्यान से दूनियेगा सभी लोग इसी बहन है किसी घंड के केंद्र में दस माइक्रो कुलाम का एक आवेज धरा है इसी की बहन है कितना घुलाम रखा है माइक्रो कुलाम बोने तो सभी को समझ में आए मेटा निमेरिकल आना चाहिए इस चैप्टर का तो घंड के एक फलक से गुजारने वाला बैदोत फलक्स काई फलक से गुजारने वाला फलक्स होता है इसलिए घंड के एक फलक्स से गुजारने वाला फलक्स क्या होगा बच्चों आप जांगे न संपोर्ट फलक्स है बोला ना मज़ा ना है बतेच्छा बतेच्छा जरूरी है करब में संपोर्ट फलक्स मतलब का सोत्र रहा है यहां देखा यहां अब क्यों कमान बता यकीन है आप लोगों को मेरा पलाज बारा उपर गार पलाज बारा वारा उच्छा आए यहां जह यहां हुआ है आपकोश्चे पर निचे क्यावन नेचे क्यावन हर्ण है उपर सव पचास होता है दूर्धात के लगा देट है यह मज़ा दिन लेज़ जाओं सी दूर्धा टेमल आ देट सब्सक्राइब नीचे अगर केवल पचास हो पचास दूमी सो दूयावत कि नाई लेकर नीचे क्यावन पचास से ज्यादा आए तो दूय सिख्णा है एक दसम्लों नौकिंग मारसी तो ये ट्रिकी कल्कूलेशन है अशन कुछ आए अन्य भाग देगे देख लें नहीं समझे समझा गया एक यावन है नए उपर दो भात जना पर सव बना लिए सव बटा एक यावन सव बटा पचास पाने दूई तो सव बटा क्यावन नहीं चे कुछ यादा वे गया तो दूई नहीं दूच चकमाए चले तूसरे कुलकुलेशन कहले चाँ आगे देखो सवाल अंब कुलान का धन आवेश दसमलों दो मीतर भूजा वाले घंड के के देखा सब दो तेंट यह कैतरक बोल देए किलियर हो जाए इस घंड के पिस से बुजानने वाला कुल बैदुत फ्लक्स तथा एक फ्लक्स से गुजानने वाला फ्लक्स बताओ तो यहीं सवाल है कि नहीं कितना आवेश रखा है कि यूग रावन दो माउसी माने दो उगले दसगात मालक साकुला सिवान्चो घंड से गुजानने वाला संपूर बलड क्या सूत्र होगा बच्चो पूछो वाला पार साल्यकाट ने चुक्यों पक्का पक्का चलो तो क्यों कमान दो गुड़े दस गिगात माइनस चाहिए आज दस अमनों आज पांट बुले दस गात माइनस दस अमनों लगाओ तो आज सो पचासी बुले दस गात चाहिए नमान चाहिए हम आज दुनी सोला देखा दस सम्लों लगाओ तो आज सो पचासी दुनी सतरा सुचता है अम इस पढ़िए रहे लिए लगब तीन सो बचे दूशो नग्ड़े रचे माल जाए दूशो नग्ड़े रचे दस अमनों पिर पर जो नहां परिज़ जाए तो काई फलक से आगा छे एक फलक का इसलिए धन के एक फलक सभी लोग धान देंगे से गुजरने वाला समझिये बेटा नहीं हंतों क्या लगा कि आगे बढ़ जाएंगे आप समझी रहे हों दो दस अमनों दो गुणि दस घाठ पांच बटे छे ये का इस हाट नहीं लाइड़ बाइस हो ये चार तरी का ठारा चार बाइस शास्ते वयाइस तीन दस अमनों पार गुणि दस घाठ पांच ज़गा चार अगला स्वाल पढ़े बेटा है दस से मीं तृज्जा के ध्यान से सुनना कैसे मीं तृज्जा के गोली गासियर प्रिश्क के केंद्र में बिंदु आवेस के कारण साथ सो पचास न्यूटन मीटर स्कॉयर का बैदुत्वक्ष बुज़ता है बैदुत्वक्ष कितना दिया मैने सास्सों बचास कि इस साथ स्वलिगर ने अवाइन प्रिश्की त्रिज़ा दुगणी कर दी जाए तो कितना फ्लक्ष गुजरेगा और आवेस का मान बताऊ कि झादन को पैसका मान पूछ रहा है वेस का मान पूछ रहा है'll tre swear minded स्वार्ण 5 बड़ाबर सूथ क्या होता है 5 बड़ाबर 1 अपार अपसाइलन नाट इक रुपके होती तो क्यू बड़ाबर पिछा गुड़ा 5 इंटू अपसाइलन नाट 5 माँ तिक अच्छे धिदाए ने जा गुड़े अपसाइलन नाट माइनस चिन कल्कुलेशन में नहीं लिया जाता बोल रहे हैं उसा दिसा उसा बता हो कराता है और देड़ सुदा बताएं प्रिजिक्स में कल्कुलेशन गुणा बाग करत की चिनना यूचकी जा विक्तर निसा में लोग है ठीक है चिनननल ऐसा व्यात जिस्थण विक्तर जाङे आगे बढ़र में तो प्रिज्जा दूगनी कर दी जाए तो बैदुत फ्लक्स क्या हो जाएगा तो इसमें दूर दूर तक आर का प्रयोग नहीं है तो चाहे त्रिज्जा दूगनी करें चाहे आधी करें चाहे जाउन गुना करें फ्लक्स पर फ्रफाव तो लिग देने त्रिज्जा दूगनी करने पर बैदू फ्लक्स में कोई परिवर्तन ठीक है तो